गिसमिल्यार्मान रहीम, असलाम लेकुम, हमारे किचिन में आज बन रहे हैं चिकन चीज नान, जो कि ओवन में और बगार ओवन के दोनों तना से बनेंगे, तो हम इसे शुरू कर लेते हैं, इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है, 6 कप मैदा, मैदा जो है क्योंकि मुझे ज दालोंगी दही, दही है मेरे पास 250 क्राम, जिसे आप एक पाव कह सकते हैं, नमा कप अपने टेस्ट के हिसाब से ले ले, मैंने वन टी स्पून दाला था, और थोड़ा से जादा, थोड़ा सा और दाला था, उसके बाद में डाला है, हाफ टी स्पून बेकिंग सोटा, और 2 टेबल स्पून ऑईल, अची तरह से बना लेंगे, आटा गून लेंगे, आटा जो है इसका, वो एक सौफ्ट डो बनाना है हमने उस तरह से गून देंगे, पहले जब नान बनाए थे, उसका आटा इस तरह से जाना था बिल्कुल वैसी जाता है, दही इसमें थोड़ा से ताकि यह सॉफ्ट हो और जब मुझे जरूरत पड़ी है पानी की इसे गूनने के लिए तो मैंने इसमें बिल्कुल नीम गरम पानी यूज किया था जिससे इसका जो एक्टिव होगा यह जल्दी रेडी हो जाएगा और बहुत अच्छा बनेगा जब यह सारा एक जान हो गया अपने हाथों पर इसके बाद में इसे आप अच्छी तरह से गून लें गूनने के लिए तकरीबए पांच मिन मैंने से गूनदा है ताकि यह बहुत अच्छा से रख दिया है यह बहुत जल्दी रेज हो जाता है तकरीबए 40 मिन लगते हैं यह आधे से एक घंटा बस उसक बेखेज़ नेलान जाए है जिए नान के अन्दर एक चुक्ट में टोंसे नान जाए है नेता पॉर्ट ले लिए तो दूर्ट एक पॉट्सपों लेला ओल जाता हैं जाए और भी जाए तो आयो, आटाव जाता है तो आप देख सकते हैं यह सहां से मैंने डाल दिया है चिकन ब्रेस्ट इसके बाद में अम इस पे अब कुछ मसाले डालेंगे अपने इसे थोड़ा सा भून लूगी में पहले इसे थोड़ा सा फ्राइ किया है, वैसे तो इसमें कोई स्मेल नहीं होती, तेकिन फिर भी इसे हलका सा फ्राइ कर लिया, उसके बाद लाल मिर्च का पाउडर डाला है, एक टी स्पून, बुना हुआ कुटा हुआ जीरा और धनिया डाला है, वन टी स्पून, और उसके साथ ही जो है नमक डाला है, अपने टीस के साफ से वन टी स्पून लिया था, गरम मसाला हाफ टी स्पून लिया था, हल्दी ली थी वन थर्टी स्पून, और साथ में लिया था मैंने जो धनिया बादर होता है, वो वन टीबल स्पून, मसाला इसमें तोड़ा सा जाता है, मिर्चे म नान भी बहुत अच्छे बनते हैं तो यह जो चीज है, यह मौजरीला चीज है, मैंने इसमें तक्रीबन 2 कप के करीब डाली है चीज, आप जितनी जहाएं कम यह जादर डालें, आप चीज को नान बनाते हुए अलग सी भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप इसे में आड करें, लेकिन मैंने इसमें आड कर दि पहले मैं नान बनारी हूँ, सबसे पहले मैं और नान में तवे पे बनाने वाला नान हरी हूँ और मै प्याहसे छिज आप लोग देख सकते हैं मैं इसे हर तरफ से बंद कर रही हूँ प्रॉपरली यह हलका हलका जो है हर तरफ से कंप्लीट बंद हो जाएगा कहीं से एक खुला नहीं रहेगा इसे साइट पे रखके हमने बिल्कुल लॉग कर दिया है अब इसके बाद में इसमें मैं दुबारा से थोड़ा से खुश्की लगाऊंगी मैं आपको दो तरह से बनाना दिखा रही हूँ एक है जो बेलन के साथ बनाएंगे और दूसरा बगैर उसके तो मैं आपको बता दिती हूँ यह हम बनाएंगे बेलन की मदद से अगर आप चाहें तो ऐसे बना सकते हैं हाथ की मदद से थोड़ा से इसे हम प्रेस करते जाएंगे तक कि फिलिंग हर तरफ पहुंच जाए और उसके बाद मैं ऐसे बेलन की मदद से बेल लिया है जैसे हम सामने मैं तयार करूँगी किस तरह से तयार होता है अब हलका से मैंने नीचे खुश्की लगाई है जो आटा होता है खुश्कारणा वो लगाया है और उपर ये है कलॉंजी और इसके साथ में है तिल ये दोनों चीज़े मैंने इस पर डाल दी है और ये दोनों चीज़ें डालने के बाद मैं इसे हलका हलका सा प्रेस कर दूँगी ताकि ये जिपक जाए इसे मैंने बेलन की मतब से थुढ़ा सा दबाया है ताकि इसपर लगा रहे और ये निकले नहीं और उसके बाद मैं इस साइड से पलट दूँगी ऐसे और यह जो दूसरी साइड है हमारी नीचे वाली इस पे हम लगाएंगे पानी पानी इसलिए लगाना है क्योंकि हम इसे तवे पर बना रहे हैं और हमें इसे बिल्कुल उल्टा करके जो है वो सेखना होगा आपने देख मैं उपर जो वीडियो है वो लिंक करताऊगी नाँ की रेसंपी की मैं इस पे अच्छा खासा पानी लगा आ है कि गील हो जाय और तेज दवे पर टेज दवा गरम होता है उस वक्त मैंने इस पर डाला है मैं इसकी आँच मीरियम कर दी है तवा तेज गरम होना चाहिए आप आप तेज आँख करके तेज आख पे इस तरह से शेक लेंगे ऊल्ड़ा करके अगर पानी ज्यादा लगा होगा तो ये अच्छी तना चिपकेगा नान हमारा हो गया है ready, आप लोग देख सकते हैं, नीचे से बढ़ा अच्छा सा ready हुआ है यह, इसे निकालने के लिए एक simple सी तरकीब है, जो आपका normally spatula होता है, उससे आप इस तरहां से करेंगे, तो आप लोग देख सकते हैं, बहुत यह आसानी के साथ यह बहर आ जाता है, और देखें, पीठे से भी कितना अच्छा तयार हुआ है, एकड़म परफेक्ट, इसे मैंने निकाल लिया है बाहर, अब इस पर मैं ब्रश की मदद से लगा दूँगी मक्षन, गरम-गरम नान पे, इससे यह soft रहेगा और बहुत अच्छी सी shine आएगी इस पर, तो हमारा और आप देख सकते हैं, यह बहुत अच्छा से ready हो गया है, बहुत अच्छा color आया है, और मैं आपको इससे तोड़के भी रिखाऊंगी कि यह किस तरह से ready हुआ है, बहुत अच्छा, बहुत soft, बहुत मज़िदार, आपको यकीन ही आएगा कि घर में इतना अच्छा नान दयार हुआ है, और complete इसकी filling भी भी पहली हुई है हर जगा पे cheese के साथ, अब हम जाते हैं अपने अगले नान की तरफ, उसके लिए same way में हम यही करेंगे, जिस तरह से हम पेडा लेते हैं, और उसके ओपर दुबारा से हम filling रखेंगे, और filling रखेंगे हम इसे इसी तरह से अब आप दिखा दिया है, यह नान जो है हम अवन में बनाएंगे, यह गया है complete बन, इस पर हम खुशकी लगाएंगे, और इसे हम हाथ की मदद से इस तरह से करते जाएंगे, ताकि हर तरफ चिकन फैलता जाए, और इससे मैंने बिलकुल भी नहीं बेला है, बिलकुल इस प जो तिल हैं वो लगा दिया है, और से मैं इसके साथ में प्रैस करूँगी, अब यह फुटिज इस दिया है, क्योंके मैंने उसके ओपर दही लगाया था, तो वो मैं दिखा नहीं पाई थी, कैमरा बंद हो गया था, तो जब दुबारा मैंने नान बनाया है, और मैं आपको अपने अवन के हिसाब से टैंप्रेशर पर रख सकते हैं, तो यह देख लीजए, बहुत अच्छा सा नान तयार है, जो के रैडी है, इस वक्त मैं इस पर लगा दूँगी मखन, वो ब्रश की मदद से, ताकि यह बहुत अच्छा शाइनी सा और बहुत अच्छा सा हो जाए और आप लोग देख सकते हैं, यह कितना जबर्दस तयार हुआ है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, तो आप इससे लाइक जरूर कीजएगा, आपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजएगा, मुझे कॉमें बताइएगा रैसी भी आपके पास कैसी तयार हुई और को कैसी लगी है, साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज इससे सब्सक्राइब सरूर कीजएगा, और इसके साथ ही आप लोग देख सकते हैं, कि मैंने इससे नीचे से निकाला है, तो यह कितना अच्छा सा रैडी हुआ है, बहुत जादा गर्म है, मैं आपको कोल के दिखा रही हूँ करीब से, देखें कितने मज़े का चीज़े तयार हुआ है यह, थैंक यू फो वाचेंग, अलाहाफिज